हेलो फ्रेंड, जय हिंद, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे सबके हाल चाल। तो मैं नमन जैन आज अपनी tata altroz की सर्विस कराने आ गया हूँ। पीछे है सर्विस सेंटर और ये है मेरे हाथ में इसका जॉब कार्ड जो कि बनाया गया है। तो ये मेरी थर्ड सर्विस है जो एक साल के बाद हो रही है कार के। और आपने मेरा देखा था लास्ट वीडियो एक साल के tata altroz के रिव्यू पर, तो उसके बाद मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ थर्ड सर्विस की वीडियो। क्या क्या इसमें खर्चा आने वाला है, क्या एस्टिमेशन बैठा है, क्या क्या इसमें कमियाँ थी जो मैंने इस सर्विस में कवर करानी है, सब आपको बता देता हूँ। और फिर आपको बताऊंगा सर्विस होने के बाद कार का कि क्या रहा मेरा रिस्पॉन्स और मतलब कैसा रहा है, कार चलाने में कैसी लग रही है और क्या जो कमियां थी वो दूर हुई कि नहीं हुई। तो सबसे पहले सर्विस का जो एस्टिमेट आया है वो चलो बाद में बता दूंगा, पहले ये दिखाता हूँ कि इस थर्ड सर्विस में क्या क्या होता है। तो सबसे पहले एक तो इसका ऑयल चेंज होगा, इसका एसी अच्छे से काम नहीं कर रहा था जैसा मैंने आपको बताया था वो सही होगा, इसका गियर थोड़ा सा अटक रहा था वो भी मैंने बोला है रिजॉल्व करने के लिए, वाइपर में थोड़ा सा इशू था वो भी बोला है मैंने रिजॉल्व करने के लिए। तो ये सब जो इश्यूज मेरे को आ रहे थे, इसके अलावा इसमें ऑयल चेंज होगा, इसका एसी फिल्टर और ऑयल फिल्टर, एयर फिल्टर सब क्लीन होगा, ऑयल फिल्टर चेंज भी होता है। और भी जो इसका एक व्हील अलाइनमेंट होना है, रिम देखेंगे इसके, तो वो सब चीज़ें हो जाएंगी इसके अंदर। क्या क्या प्राइसिंग है सबकी मैं आपको बता दूंगा कि किस में क्या लगा है जब फाइनल प्राइसिंग मैं डन करूंगा सर्विस होने के बाद। तो ये सब चीज़ें मेरी altroz में होनी है और डिटेल में आपको बताता हूँ कार के सर्विस होने के बाद कि क्या क्या इसमें सर्विसिंग में हुआ है। तो ये देखो कार सर्विस होने के बाद चमक चुकी है बिल्कुल। और ये है अपनी कार, बढ़िया एकदम लग रही है, बहुत ही गंदी थी। तो वही सर्विस हो चुकी है हमारी कार की और अब मैं जा रहा हूँ घर। और ये मिल गई है मुझे सर्विसिंग की पूरी डिटेल्स, बताऊंगा आपको। सर्विस सरप्राइजिंगली पाँच हज़ार से भी कम में हुई है, कैसे हुई है पूरा आपको डिटेल बताता हूँ घर चल के।
तो मैं आ चुका हूँ घर सर्विस करा के और गाड़ी के बारे में अब आपको पूरे सर्विस डिटेल्स बताता हूँ कि क्या क्या हुआ है और सर्विस कितने में हुई है डन। तो ये रहे सर्विस के कागज़ जो मैं आपको दिखा दूंगा। तो इसमें पहले क्या क्या हुआ है वो मैं आपको बता देता हूँ। गाड़ी में काम क्या क्या हुआ है। इसमें मोबिल ऑयल डला है साढ़े तीन लीटर के अराउंड, जो कि पड़ा है सत्रह सौ ग्यारह रुपये का, ठीक है। उसके बाद ऑयल फिल्टर इसमें चेंज हुआ है जो कि पड़ा है एक सौ चौवालीस पॉइंट नाइन टू रुपये का। इसके बाद जो बैलेंस होता है वेट का वो हुआ है, वो पड़ा है एक सौ उन्नीस पॉइंट फाइव थ्री का। इसके बाद जो थर्ड फ्री सर्विस थी ये सात सौ रुपये की होती है सर्विस, जो फ्री हो गई है। इसके बाद फ्रंट व्हील अलाइनमेंट है और जो एडजस्टमेंट होती है रिम की वो चेक हुई है, जो साढ़े पाँच सौ रुपये में अलाइनमेंट चेक हुई है। ऑलमोस्ट आफ्टर मार्केट जितनी है तो मैंने यहीं पे करा ली। व्हील बैलेंसिंग हुई है सारी जो आपकी रहती है उसके साढ़े तीन सौ रुपये और हुए हैं, तो ये हुए हैं साढ़े तीन सौ नहीं तीन सौ तीस टू बी स्पेसिफिक। उसके बाद जो पार्ट्स वगैरह होते हैं, जैसे कार की फिटमेंट जो चार्जेस होते हैं वो सब लगे हैं, तो तीन सौ साठ रुपये के ये लगे हैं। फिर उसके बाद जो हैंडलिंग चार्जेस उन्होंने लगाए हैं सप्लायर पार्ट्स वगैरह के, वो थाउजेंड रुपीज़ हैं, तो काफ़ी ज़्यादा है लेकिन ठीक है। उसके बाद जो ब्रेक आ, मतलब इसमें जो आ, आपका ये होता है, इसमें एसी वगैरह जो क्लीन होता है वो सबके इसमें चीज़ें लग जाती हैं, उस सब के हज़ार रुपये होते हैं। फिर जो ब्रेक क्लीनिंग होती है और उसमें जो आपका जो भी ये लोग करते हैं प्रोसेस, पूरा ब्रेकिंग वगैरह चेक होती है और उसको क्लीन वगैरह करते हैं, बाकी सारे और भी डोर्स वगैरह चेक होते हैं, उसके साढ़े चार सौ रुपये लिए हैं, ठीक है। और एंटी रस्ट कोटिंग मैंने पहले सर्विस पे ही ले ली थी, तो उसके हुए हैं ज़ीरो रुपीज़, तो क्योंकि वो छः बार चेक होती है, तीन या ढाई साल का होता है पूरा उसमें, तो आप हमेशा मैं जब भी जाता हूँ उसको एक बार चेक करा लेता हूँ, क्योंकि वो कराना भी बहुत ज़रूरी है। अब ये जो सारा बिल बैठ रहा था, तो अगर मैं टोटल करूँ तो टोटल मेरा करीब करीब ये मेरा बैठ रहा था तिरपन सौ रुपये का टोटल पूरा बिल का। तो फर्स्ट सर्विस जो हमारी फ्री थी, जिसमें खाली हमारा पार्ट्स वगैरह चेंज, जो पार्ट्स तो नहीं एग्जैक्टली इंजन ऑयल वगैरह चेंज होना था, व्हील बैलेंसिंग वगैरह वो सब होके, तो सब मिला के तिरपन सौ रुपये के अराउंड बैठ रहे थे। लेकिन यहाँ पे कैच हुई है, तो अभी जो कार की परफॉर्मेंस है पहले वो बताता हूँ। तो उसमें मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लगा, एसी की दिक्कत दूर हो गई है। वाइपर्स मैंने चेक नहीं किया, वो मैं कर लूँगा, क्योंकि अभी मुझे एक काम के लिए और जाना है सर्विस सेंटर, तो अगर नहीं होता है तो वहाँ पे हो जाएगा। आईआरए का अपग्रेड नहीं हुआ इसमें, क्योंकि वो एग्जिट प्लस में आता है, लेकिन इंफोटेनमेंट सिस्टम का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपग्रेड हो गया है और अब फिफ्टीन पॉइंट टू ज़ीरो वर्जन इसका मैं चला रहा हूँ। आप भी चेक कर सकते हो अपने उसमें अबाउट सेक्शन में जाके आपको मिल जाएगा, जब आप सेटिंग्स में जाओगे तो वहाँ से आप देख सकते हो। अगर आपको वीडियो चाहिए कि इंफोटेनमेंट के बारे में तो आप मुझे बताओ, मैं आपके लिए बना दूंगा। इसके अलावा जो हमारी चीज़ें हुई हैं इसमें बाकी अभी सॉफ्टवेयर तो अपग्रेड हो गया है और उसके बाद एक क्लॉक वाला स्क्रीन आ जाता है। ये जो रिलीज़ आई थी सॉफ्टवेयर की वो अगस्त 2021 की है लास्ट, तो यही सबसे अपडेटेड वर्जन है इसके इंफोटेनमेंट का। तो अब जो लैग इशू था इसका, जो इंफोटेनमेंट का, I hope वो दूर हो गया हो। तो जब मैं चलाऊंगा आपको उसके बारे में भी बता दूंगा।
आगे videos में। अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, मैं आपको ऐसी अपडेट्स देता रहूँगा altroz के बारे में। तो मेरी जो गाड़ी चल गई थी पूरी पंद्रह हज़ार किलोमीटर चल गई थी। मैंने बारह हज़ार प्लस पे इसका एक वन ईयर रिव्यू बनाया था और मुझे around around one one year होने वाला था। तो ये पूरी एक चीज़ हुई है। तो सर्विस मेरी करीब करीब मैंने थर्टीन मंथ में कराई है, तेरह महीने पूरे हो गए थे ऑलमोस्ट, पंद्रह हज़ार किलोमीटर पूरे हो गए तो मैंने सर्विस करा ली। आ, मैं घूमने गया था इसलिए <laughs> ज़्यादा टाइम नहीं मिला। अब जो पूरी टोटल कॉस्ट मुझे आई है तो इसमें एक एएमसी का ऑफ़र था, तो वो एएमसी का ऑफ़र जो मुझे लगा है उसके बाद जो मेरे service cost निकल के आई, इसमें क्या हो आ, क्या फ़ायदा हुआ इस एएमसी को ले लेने का। इसको सिल्वर एएमसी बोलते हैं ये लोग, और ये उन्होंने मुझे बताया था कि मैं चेक करूँगा कि आपको मिल सकती है कि नहीं, और अगर आप अगर आपको मिलती है तो सिर्फ काम हो जाएगा forty five hundred ninety nine rupees में। तो येस, मुझे छः सौ रुपये वहाँ बचे। इवन इसके साथ जो एक और बेनिफिट मुझे वो देंगे, जैसे अब मैं सिक्स मंथ पे इसका चेकअप जो कराने जाऊँगा तो उसमें जो पैसा लगना था, जो भी खर्चा होता है, तो उन्होंने वो भी मुझे लिख के दिया था, तो वो भी मेरा खर्चा नहीं होगा और शायद मेरी आ, तो वो सर्विस भी फ्री हो जाएगी। एक मिनट रुकिए, मेरे पास जो पेपर था इसके जॉब कार्ड का वो मैं निकाल लेता हूँ, उसमें वो चीज़ उन्होंने लिखी थी। तो अराउंड अराउंड जो मुझे उन्होंने बताया था कि 1800 प्लस जीएसटी का आपका खर्चा आता है जो आपकी अगली सर्विस होगी, तो वो भी आपकी इसमें ही इंक्लूडेड हो जाएगी और आपको चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे, सारे चार्जेस आपके ज़ीरो रहेंगे। तो ये पूरी मेरी tata altroz की 3rd service का रिव्यू था और आपको पूरा एक ब्रेकअप मैंने दिया है कि क्या-क्या है। स्क्रीन पे आप देख लेना कि आपका किस किस चीज़ के बारे में मैंने बताया है, क्या उसके चार्जेस हैं, स्क्रीन पे आपको आ ही गए होंगे। तो आपको सब कुछ बता दिया है मैंने। आपके क्या क्वेश्चन है इस बारे में मुझे ज़रूर बताना। मैं छोटी सी वीडियो ही रख रहा हूँ क्योंकि मैं भाई ज़्यादा इधर उधर की इन्फॉर्मेशन नहीं दूंगा इस वीडियो में। बाकी मेरा ये है कि एक साल बाद कार सर्विस के बाद जब इंजन ऑयल चेंज हुआ है तो काफ़ी स्मूथ हो गई है। फिर से मुझे ऐसा आज नई सी फीलिंग आ रही थी इसको चलाने में, तो वो एक चीज़ थी। पहले थोड़ा सा हार्श चल रही थी, एक साल में इंजन ऑयल चेंज नहीं हुआ था तो थोड़ी सी हार्श हुई थी, लेकिन वो कमी आज दूर हो गई, बिल्कुल स्मूथ हुई थी। गियर शिफ्टिंग का जो इशू था मेरा वो भी मुझे काफ़ी हद तक लगा, गियर काफ़ी स्मूथली शिफ्ट हो रहा है अभी, तो वो एक चीज़ थी। तो ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से तो सारा इशू दूर हो गए हैं। मैंने अपनी कार जो सर्विस कराई थी वो गाज़ियाबाद में सर्विस सेंटर है टाटा मोटर्स का, वहाँ पर कराई थी। तो आप भी देख सकते हो अच्छा सर्विस सेंटर है, कस्टमर काफ़ी अच्छे से रिस्पॉन्स था उन लोगों का चीज़ों पे और काफ़ी ज़्यादा अच्छे फ्रेंडली बिहेवियर भी था। तो ये मैं कहूँगा कि इट्स गुड. तो मेरा एक्सपीरियंस अच्छा रहा सर्विस का। आप बताओ कि आप ये देख रहे हो तो आपने करा लिए कि नहीं करा रही, या फिर आप वेट कर रहे थे। कोई आपकी क्वेरी है 3rd service को लेके या फिर किसी भी सर्विसिंग को लेके, तो आप मुझे बताओ, मैं वो क्वेरी का आंसर कर सकता हूँ, क्योंकि तीन सर्विस मैं करा चुका हूँ tata altroz की और काफ़ी सही एक्सपीरियंस है अभी तक। तो यही था इस वीडियो में, आपसे आगे मिलता रहूँगा। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों में। तब तक के लिए मैं चलता हूँ। जय हिंद, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब।